हे गाइस, तो स्वागत है आपका Captain B2 के चैनल में, जहां आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि क्यों He Who Remains की गैलरी में iron man का हेलमेट था, जिसको मैंने डिलीटेड सीन या ड्रॉप्ड आइडिया वाले वीडियो से साइड कर दिया था, क्योंकि बॉस वो वीडियो ऑलरेडी बहुत लंबा था एंड इसको ऐड करने से थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन देना पड़ता जिससे वो और भी ज्यादा लंबा हो जाता एंड शायद तक उतने देर तक ज्यादातर लोग नहीं रुकते, और मैं चाहता था कि ज्यादातर लोगों तक ये वीडियो पहुंचे। वेल इन केस आपने loki डिलीटेड सीन या अल्टरनेट प्लान्स वाले वीडियो को नहीं देखा है तो उसको चेकआउट कर लीजिएगा, क्योंकि उसमें बहुत ही ज्यादा मजेदार बातें आपको पता चलेगी। वेल, पुराने वीडियो का सजेशन हो गया हो तो इस वीडियो का लाइक टारगेट भी बता देता हूं, क्योंकि लास्ट टाइम जब मैंने लाइक टारगेट वीडियो के एंड में कहा था तो पूरे होने में 10 घंटे एक्स्ट्रा लग गए थे, बट शुक्र है कि टारगेट पूरा हो गया, क्योंकि मुझे उन टॉपिक्स को तो कवर करना ही था। इस वीडियो का लाइक टारगेट है 15,000 लाइक्स, देखते हैं 24 घंटे में हो पाता है या नहीं। इस वीडियो के कंटेंट्स के टाइम स्टैम्प आपको डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट बॉक्स में पिन मिल जाएंगे। इन केस अगर आप कोई पार्ट स्किप करना चाहते हो तो वहां से कर सकते हो। इन वीडियो में मेजरली 4 पॉइंट है और उनके अंदर सब पॉइंट्स एंड थ्योरी है, इसलिए सजेस्ट करूंगा कि सीक्वेंस वाइज ही देखें। अब इंट्रोडक्शन वाला पार्ट हो गया है तो मुद्दे पर आते हैं। सो गाइस, जैसा कि मैंने अपने पुराने वीडियो में पॉइंट आउट किया था कि यहाँ पर हम आई ऑफ अगामोटो जैसा कुछ देखते हैं, तो उसी आर्ट में हम iron man के हेलमेट भी देखते हैं। वेल, कहने के तो हम इसको इस सेंस में ले सकते हैं कि ये He Who Remains की हाइप को बढ़ाने के लिए यूज किया जा रहा था, लेकिन यहाँ पे iron man का हेलमेट होने के दो कारण हो सकते हैं। पहला ये कि उसको एज अ ट्रॉफी दिखाया जा रहा है या फिर एज अ मेमोरी। अगर वो एज अ ट्रॉफी है तो मे बी जिस तरह हल्क ने सकार जाते ही वहां पे जो चैंपियन था उसको हराया था और उसी के मुंह का स्केलेटन ही उसका बेड बनता है, उसी तरह फ्यूचर में हमें Kang वर्सेस iron man देखने को मिले, जिसके बाद से Kang iron man को हरा दे और उसके बाद वो उसका हेलमेट एज अ ट्रॉफी अपने रूम में रखे। लेकिन मुझे इसके होने के चांसेस थोड़े से कम लगते हैं, क्योंकि अब तो iron man रहा नहीं और अभी तक में उन दोनों के बीच में कोई फाइट हुआ नहीं। In fact He Who Remains या उसका कोई भी वर्जन टोनी स्टार्क से कभी भी भिड़ना नहीं चाहेगा, क्योंकि बॉस अगर स्टार्क को कुछ हुआ तो वहीं से एक ब्रांच टाइमलाइन बन जाएगा। एज टोनी स्टार्क ने ही टाइम मशीन बनाया था जो कि बेस बना He Who Remains के मेन वर्जन एंड उनके Variants के फ्यूचर टेक बनाने का, जिसके वजह से अगर स्टार्क को कुछ हुआ तो शायद तक फ्यूचर में He Who Remains कभी टेम्पैड, टाइम डोट या फिर टीवीए को एस्टेब्लिश ही ना कर पाए। नोट, जब भी कोई Concept Artist कोई Concept Art बनाता है तो उनको ऊपर से स्पेसिफिक ऑर्डर या फिर इंस्ट्रक्शंस मिलते हैं कि हमें ऐसे ऐसे चीजें चाहिए जिसमें वो अपनी थोड़ी क्रिएटिविटी दिखाकर पेश करते हैं। लेकिन ये जरूरी नहीं होता है कि जो भी वो बनाए हमें वो मूवी के अंदर देखने को मिले। कभी-कभी प्री प्रोडक्शन में कुछ चेंजेस होते हैं जिसके बाद से हमें फाइनल प्रोडक्ट में वो नहीं दिखता, जैसे कि सिविल वॉर मूवी के अंदर यहाँ पर वॉस्प भी इन्वॉल्व होने वाली थी, लेकिन वो हमें नहीं दिखाया गया। Plus Vision versus Iron Man होने वाला था, जहां पे विजन iron man के ऑपोजिट होता, ना कि सिविल वॉर मूवी के जैसे उसके साइड में, जो कि आप आर्ट्स देख के समझ ही सकते हैं। उसी तरह loki के Concept Art को भी ये कहा गया होगा कि Tony का हेलमेट वहां होना चाहिए या उससे रिलेटेड कोई चीज वहां पे होना चाहिए। avengers एंड गेम मूवी के अंदर avengers को टाइम ट्रेवल इसलिए नहीं करने दिया गया क्योंकि वो विधि का विधान था, बल्कि वो इसलिए करने दे दिया गया क्योंकि अगर टाइम मशीन ही नहीं बनेगा तो फ्यूचर में He Who Remains के फ्यूचर टेक का बेस ही नहीं बनता। ये कुछ ऐसा है कि मान लीजिए कि आपने टाइम मशीन बनाया जिसमें न्यूटन के Theories को यूज किए गए और उसके बाद से आप पास्ट में जाकर न्यूटन के ऊपर एप्पल गिरने से ही रोक देते हो या फिर उसको उठाकर थोड़ा साइड कर देते हो, जिसके बाद से एक अलग ही टाइमलाइन बन जाएगा जहां पे सर आइजैक न्यूटन ने कभी अपनी Theories दी ही नहीं, तो आपने भी उसको कभी पढ़ा नहीं, जिसके वजह से आप भी कभी टाइम मशीन बनाने में सफल नहीं हो पाए। इसका मतलब ये हुआ कि Tony ने यहाँ पे ना सिर्फ एमसीयू के इन्फिनिटी सागा को किक स्टार्ट किया था, बल्कि मल्टीवर्स सागा के लिए भी रास्ता उसी ने बनाया। सो मे बी उसने iron man का हेलमेट एज अ मेमोरी रखा हो from the past because of his contribution to the future. Plus अगर आप लोगों ने मेरा loki डिलीटेड सीन एक्सप्लेन वाला वीडियो देखा है तो आपको पता होगा कि He Who Remains का जो कॉस्ट्यूम का डिजाइन था उसको अलग-अलग टाइम पीरियड से लिया गया है, जिसमें से उसका केप विक्टोरियन एरा के डिजाइन से मैचअप किया गया था तो पैंट्स को मंगोलियन एरा से। तो हो सकता है कि उसने Tony का एंड गेम वाला हेलमेट ही यहाँ पर रखा हो एज अ लविंग मेमोरी। अब हमें ये तो मालूम है कि Kang दिखने वाला है एमसीयू के अंदर और marvel वाले ज्यादातर कॉमिक एक्यूरेट ही रखते हैं, बस वो प्रेजेंट टाइम के हिसाब से उसको ढाल देते हैं। तो जिनको मेरी बातें अभी तक iron man फैन वॉइज्म लग रही थी उनके लिए आगे बहुत सारे पॉसिबल प्रूफ्स मिलने वाले हैं कि कैसे ये दोनों कनेक्टेड हैं। जैसे कि हम देख चुके हैं कि He Who Remains ह्यूमन था तो उसका वेरिएंट भी ह्यूमन ही होगा, बट कौन सा ह्यूमन नीला कलर का होता है यार। ऊपर से आपने जहां भी Kang के पोस्टर्स या आर्ट वर्क देखे होंगे मोस्टली ब्लू कलर के होंगे। तो मे बी जो Kang हमें दिखाया जा रहा है असल में उसका ब्लू कलर उसके हेलमेट की वजह से होगा, और हमें पहले से पता है कि वो क्वांटम रियलम में ही हमें दिखने वाला है, तो वहां पर तो बिना हेलमेट के जाने से क्या होता है ये आप हैंक पिम से ही पूछ लो, जिसको उसकी वाइफ जेनेट ने यहाँ पर तो बचा लिया था, लेकिन फिर बाद में जब बाकी avengers क्वांटम रियलम के थ्रू ट्रेवल करने वाले थे तो वहां पर जब उसका हेलमेट बनाया जा रहा था तो उसमें ना सिर्फ स्टार्क टेक और एंटमैन के हेलमेट को कंसिडरेशन में रखा गया था, बल्कि स्टार लॉर्ड के होलोग्राफिक सूट को भी लिया गया था, जो कि उनकी आंखों के पास वाला एरिया में आप देख सकते हैं। और मूवी के अंदर आप लोगों को जब ये पार्ट दिखाया जाता है तो आप देख सकते हैं कि ये थोड़ा ब्लूइश कलर का था साइड साइड से। तो आप जस्ट इमेजिन कीजिए कि ये चीज अगर पूरे फेस में अप्लाई कर दिया जाए तो वो दिखने में कैसा लगेगा। अगर आपको सोचने में या इमेजिन करने में थोड़ा सा दिक्कत हो रहा हो तो आप Tony एंड कैप का ये Concept Art देखिए avengers एंड गेम से आपको समझ में आ जाएगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं, जिसको देखने के बाद से आप लोगों को लग रहा होगा कि मानो उनका फेस ही ब्लू कलर का है और सेम चीज Kang के साथ भी होगा। एज नेचुरली तो उसका स्किन कलर ब्लैक है, बट इस तरह का मास्क अगर वो पहनेगा तो वो बिल्कुल भी कॉमिक एक्यूरेट ब्लू कलर में नजर आएगा। कॉमिक्स में भी वो ह्यूमन ही रहता है एंड उसका ब्लू कलर फेस उसके हेलमेट की वजह से ही नजर आता है। मे बी हमें मूवी के अंदर ऐसा दिखा दिया जाए कि कोई एक्सीडेंट हो गया या फिर किसी कारणवश वो हेलमेट उसके चेहरे से फिक्स हो गया या फिर चिपक के रह गया, जिसके वजह से उसका स्किन कलर भी ब्लू लग रहा हो। वैसे मैंने एंड गेम के रिजेक्टेड Concept Art को देखा तो वहां पर ये वाला आर्ट वर्क मुझे ऐसा लगा कि Kang के टेम्पैड से बहुत मिलता जुलता है, बट शर्त इसमें आवर ग्लास जैसे डिजाइन है, जबकि Kang के टेम्पैड में उसके महल के जैसे डिजाइन थे यहाँ पर। और एक कमाल की बात, टेम्पैड की फंक्शनिंग इतनी आसान थी कि छोटी सिल्वी यहाँ पे आराम से टाइम डोर खोलकर वहां से भाग जाती है। चलो मान लिया कि उसमें ऑप्शन थे और उसको इंग्लिश लैंग्वेज आता था, बट He Who Remains के टेम्पैड में तो ऐसा कुछ भी लिखा हुआ नहीं था। प्लस टैप करने से वो He Who Remains के जैसा यहाँ वहां टेलीपोर्ट नहीं होगी, बल्कि एक टाइम डोर खुलेगा, वो भी एक स्पेसिफिक जगह पे जहां पर loki के लिए उसने टीवीए के जगह पे टाइम डोर खोला हुआ था। तो ये कुछ हजम नहीं हुआ, मतलब ये कुछ बहुत ही आसान तरीके से उसको ऑपरेट करना नहीं हुआ। कुछ ऐसा ही बाकी avengers के साथ भी था, जहां उन्होंने भी बस प्रेस किया और डायरेक्ट क्वांटम टनल के रास्ते जिस जगह पे उन्हें पहुंचना था वहां पर वो पहुंच गए, जिसमें से हो सकता है कि उनके टाइम जीपीएस डिवाइस में सब कुछ पहले से फिक्स होगा, बट कैप्टन ने यहाँ पे उसको आराम से एडजस्ट कर लिया था, जो कि कुछ साल पहले टेक्नोलॉजी के मामले में कितना अनाड़ी था ये मुझे बताने की जरूरत नहीं है।
कुछ समझ में आया क्या हुआ?
लगता है ये किसी खास तरह की बिजली पर चल रहे हैं।
वाह, क्या समझ है तुम्हारी।
और एक चीज जो कि गौर करने वाली बात है वो ये है कि He Who Remains या उसके वेरिएंट के अलावा कोई भी टाइम ट्रेवल का तरीका नहीं ढूंढ पाया। क्या हजार सालों तक कोई भी ऐसा स्मार्ट बंदा पैदा नहीं हुआ जो कि टोनी के जैसे ही एक टाइम ट्रेवलिंग मशीन बना सके, या फिर एटलीस्ट उसके बनाए गए टाइम ट्रेवल का सेटअप या ब्लूप्रिंट खोज कर उसको डिकोड कर पाए, जो कि लेकर आती है हमारे चौथे पॉइंट पर कि कैसे वो दोनों रिलेटेड होंगे, जिसको मैं हमेशा से शॉर्ट में पार कर देता था, लेकिन इस वाले वीडियो में मैं उसको अच्छे से कवर करूंगा। So maybe He Who Remain का मेन वर्जन टाइम ट्रेवल इसलिए कर पाया था क्योंकि उसके पास ब्लूप्रिंट था टोनी के टाइम ट्रेवलिंग मशीन का, जो सिर्फ स्टार्क खानदान के पास था, जिसको उन लोगों ने स्टार्क के सर्वर में स्टोर किया था, जो कि इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग इंक्रिप्शन होल्ड करता था कि इकतीसवीं सदी की टेक्नोलॉजी और He Who Remains का मेन वर्जन का दिमाग लगा तोड़ने में। अगर आप टोनी और He Who Remains को कंपेयर कीजिएगा तो दोनों में आपको बहुत ही ज्यादा सिमिलैरिटीज नजर आएंगी, जैसे कि दोनों ही जीनियस लेवल इंटेलेक्ट होल्ड करते हैं टेक्नोलॉजी के मामले में, दोनों ही नार्सिसिस्ट हैं, और इस नार्सिसिस्ट वाले डिमेरिट के वजह से तो टोनी स्टार्क को avengers में लिया भी नहीं गया था। पहली बार में सिर्फ iron man को ही सेलेक्ट किया गया था।
यही नहीं, दोनों अपने काम को हैंडल करने के लिए एआई को यूज करते हैं, जैसे कि टोनी जार्विस को यूज करता है ना सिर्फ अपने सूट एंड आयरन लीजन को चलाने के लिए, बल्कि पेपर के बाद उसके बिजनेस को वही हैंडल करता है।
शुरुआत में जार्विस इंसान की भाषा बोलने वाला सिर्फ एक प्रोग्राम था। अब ये पूरा आयरन लीजन चलाता है। पेपर के अलावा सिर्फ यही एक है जो पूरा का पूरा बिजनेस संभालता है।
वहीं He Who Remains Miss Minute को यूज करता है टीवीए को चलाने के लिए, जो कि सॉर्ट ऑफ उसका बिजनेस है। प्लस जैसा कि मैंने loki के डिलीटेड सीन वाले वीडियो में बताया था कि Miss Minute versus Loki and Sylvie होने वाला था, जो कि तभी पॉसिबल हो पाता जब मिस मिनट हार्ड लाइट से बनी होती, वरना एक होलोग्राम से क्या ही फाइट होता। और अगर आप लोग मेरे चैनल को बहुत समय से फॉलो करते आ रहे हैं तो मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें मैंने बताया था कि every AI made by Tony Stark, जिसमें से एक एआई ऐसा था जो कि हार्ड लाइट से बना हुआ था, जिसकी वजह से वो फिजिकल अटैक्स भी कर सकता था। और इस चीज को यहाँ पे बताने का मकसद ये है कि मिस मिनट जो कि loki एंड सिल्वी से लड़ने वाली थी, वो भी यहाँ पे फिजिकल अटैक्स करती, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये भी हार्ड लाइट से बनी हुई है। इसीलिए तो एपिसोड 2 के अंदर यहाँ पर वो loki के इस अटैक्स को डॉज कर रही थी। इन शॉर्ट, एक होलोग्राम एआई का मोस्ट एडवांस वर्जन उसका हार्ड लाइट या हार्ड होलोग्राम से बनता है, जो कि He Who Remains ने बनाया। So maybe He Who Remains का मेन वर्जन टोनी का वंशज है या फिर किसी ऐसे का वंशज है जो कि iron man की लेगेसी को कंटिन्यू करे, मतलब कि रिरी विलियम्स का वंशज। मे बी जिसको हम लोग iron man का हेलमेट समझ रहे हैं वो असल में रिरी विलियम्स के आयरन हार्ट का हेलमेट हो। एक चीज जो कि थोड़ा सा सोचने लायक है वो ये है कि टोनी स्टार्क मॉर्गन के डैड बनने से पहले ही पीटर के फादर फिगर बन चुके थे। इसके अलावा हार्डली वो कैरेक्टर था जो कि iron man की लेगेसी को कैरी कर सकता था। तो फिर रिरी विलियम्स और मॉर्गन स्टार्क को इंट्रोड्यूस करने का क्या ही मतलब, क्योंकि अगर आप कॉमिक्स में भी देखें तो पेपर एंड टोनी का एक ही बच्चा था जो कि था हॉवर्ड, जो कि अपने डैड की लेगेसी को कंटिन्यू करते हुए मर जाता है, और उसकी जो बेटी रहती है उसका नाम गिनी स्टार्क रहता है, वो भी अपने डैड के जैसे अच्छाई के लिए लड़ती है। तो शायद तक मॉर्गन स्टार्क को यहाँ पे दिखाने का मकसद सिर्फ इतना था कि वो लोग ये स्टैब्लिश कर पाए कि टोनी स्टार्क का वंश आगे बढ़ा और वही आगे जाकर He Who Remains को जन्म देता है और ये उसी का वंशज है। मुझे मालूम है कॉमिक्स के अंदर रीड रिचर्ड था, बट movies में उसको टोनी का वंशज बनाया जा सकता है, एज रीड को अभी आने में बहुत ही ज्यादा टाइम है। मुझे मालूम है मैं यहाँ पे मॉर्गन स्टार्क को लेके राय का पहाड़ बना रहा हूँ, लेकिन आप भी एक बार सोच के देखिए, मॉर्गन स्टार्क 2023 में बच्ची थी तो उसको बड़ा होने में टाइम लगेगा और एटलीस्ट कम से कम वो 15 साल की तो होनी ही चाहिए, जिसके बाद से वो एटलीस्ट किसी थ्रेट से डील कर सके, एंड तब तक तो एमसीयू का मल्टीवर्स सागा भी खत्म हो जाएगा। तो ऐसे में उसको इंट्रोड्यूस करने का क्या ही मतलब। ऑफ कोर्स मॉर्गन का प्रेजेंस एक इमोशनल बॉन्ड ऐड करता है एंड गेम मूवी के अंदर, बट आप ही मुझे बताइए, क्या इन्फिनिटी वॉर में जब सब धूल बन रहे थे तो आपको बुरा नहीं लग रहा था? लेकिन सबसे ज्यादा बुरा आपको उस वक्त लगा था जब टोनी के हाथ में पीटर धूल बनता है, क्योंकि उस वक्त टोनी उसके लिए एक फादर फिगर था।
एंड ये एक बहुत ही बड़ा मोटिवेशन था टोनी के लिए सबको वापस लाने का। सो ये फादर वाला जो बॉन्ड था और ये जो इमोशंस इससे बनते वो हम पहले ही फील कर चुके थे टोनी के तरफ से। शायद इसीलिए रिरी विलियम्स को इंट्रोड्यूस किया जा रहा है जो कि टोनी स्टार्क की लेगेसी को आगे कंटिन्यू करेगी आयरन हार्ट के नाम से। और मे बी रिरी विलियम्स ही वो इंसान हो जिसका वंशज He Who Remains का मेन वर्जन है। इनफैक्ट इन दोनों का स्किन टोन भी मैच करता है, तो थोड़ी पॉसिबिलिटी तो बनती ही है। तो गाइस आपको क्या लगता है कि Tony and He Who Remains का मेन वर्जन का कोई कनेक्शन है या नहीं? यहाँ पर iron man का हेलमेट सिर्फ इसलिए था क्योंकि उसने हिस्ट्री में एक बहुत ही बड़ा सेक्रीफाइस किया था फ्यूचर सिक्योर करने के लिए, या फिर इसलिए था क्योंकि ये टोनी स्टार्क का वंशज है। आप अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन के जरिए बता सकते हैं। एंड क्योंकि इस वीडियो के अंदर टोनी स्टार्क इन्वॉल्व है तो मैं इस वीडियो का लाइक टारगेट 15,000 रख रहा हूं, जो कि लव यू 3000 का 5 गुना है। बाकी आपको ज्यादा प्यार देना है तो आप दे सकते हैं और इस 5 गुने को 10 गुना करके 30 के लाइक्स भी पहुंचा सकते हैं। इसके अलावा अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, और अगर पुराने हैं तो प्लीज चेक कि आपने बेल आइकन दबाया है या नहीं। अगर आपने दबा दिया है तो वेल एंड गुड, और अगर आपने नहीं दबाया है तो उसे दबा दे ताकि जब भी हम कोई वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आपको जाए। इसके अलावा हमारे चैनल का एक छोटा सा मोटो है जो कि है लोगों की मदद करे, अपना ख्याल रखें एंड कीप मूविंग फॉरवर्ड का रट लगाकर आगे बढ़ते रहें। Thank you for watching this video, stay tuned.